नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक एक और नई वीडियो में। आज का हमारा वीडियो है, वो बहुत ही शानदार वीडियो है। तो आप उसके अंदर ये मान के चलो कि पंद्रह, साढ़े पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार सात सौ साठ सीटें सीटें रीट की बचा सकते हो अपने लिए। वरना ये सीटें साढ़े पंद्रह हज़ार सीटें खाली की खाली जाएँगी और कोई बोलने वाला नहीं होगा। आप सिर्फ रोते रह जाओगे कि अब हम क्या करें, हम एक नंबर से रह गए, हम आधा नंबर से रह गए, फिर कोई नहीं होगी, नई भर्ती आएगी। वो इन्हीं, ये जो पूरी है अड़तालीस हज़ार सीटें, इन्हीं की खाली रह जाएँगी जो साढ़े पंद्रह हज़ार सीटें, उसी पर नई भर्ती करवाएँगे और कुछ नहीं होगा। अगर आपको पूरी अड़तालीस हज़ार सीटें चाहिए तो ये वीडियो पूरा देख लेना, बस आपसे एक ही आग्रह है। तो आपको सबसे ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा। आपको सबसे पहले ये मैं समझा देता हूँ कि कैसे बचेगी। देखो, फर्स्ट ग्रेड के अंदर है और आपको क्या करना है इसके लिए कि आपको पूरे अड़तालीस हज़ार पे ये भी बताएँगे हम, बस वीडियो को पूरा देख लेना एक बार। सबसे पहले है कि फर्स्ट ग्रेड की जो भर्ती हुई है वो हुई है छः हज़ार पदों पे और सेकंड ग्रेड की हुई है नौ हज़ार सात सौ साठ पदों पे। टोटल है पंद्रह हज़ार सात सौ साठ पद। ये पद अगर आपका रिजल्ट, रीट का रिजल्ट अगर पहले नहीं आया, नहीं पहले का मतलब है कि इनका रिजल्ट अगर पहले नहीं आया और इनको नियुक्ति नहीं दी पहले रिजल्ट आने के बाद, दो गुना या डेढ़ गुना जितने बुलाएँगे, फिर अगर इनको नियुक्ति पहले मिल गई उसके बाद आपका रिजल्ट आना चाहिए रीट का, इनको मिलने के बाद, तभी आपकी ये पंद्रह हज़ार सीटें बचेगी और इसके साथ साथ आपकी मेरिट भी पाँच से सात नंबर नीचे आ जाएगी। एक बार मान के चलो, जो टॉप टॉप मान के नहीं, आप खुद भी कर लेना, किसी से भी पूछ लेना, जो टॉप बंदे हैं ना, जिसके 120 बन रहे हैं, 110 बन रहे हैं, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, तो उसके वो बंदा या तो फर्स्ट ग्रेड का है या सेकंड ग्रेड का है। जो सिर्फ रीट की तैयारी कर रहे हैं वो 110 से नीचे हैं। आप अपने भी देख लो, 90 से 100 के बीच में हो आप खुद भी। कोई मुश्किल से बंदा है जो 110 से। ये जो क्रीम है ना, जो टॉप पर वाली, ये सारी की सारी कहाँ पर बैठी है पता है? वो फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड वाली यहाँ पर बैठी है वो पंद्रह हज़ार। अगर इनको नियुक्ति मिल गई तो पंद्रह हज़ार सात सौ साठ सीटें, एक बार सोच के देखो कि पंद्रह हज़ार सात सौ साठ सीटें कितनी होती हैं, वो ये सारी की सारी सीटें खाली हो जाएगी आपके लिए। अगर अगर ये मान के चलो कि अगर 110 मेरिट जा रही है और इनको अगर नियुक्ति पहले मिल गई तो ये मेरिट 102 से 3 या 105 पे आ जाएगी ये मेरिट आराम से।
पाँच नहीं तो सौ के अंदर भी आ सकती है ये मेरिट। लेकिन इसके अंदर आपको करना क्या है, पहले ये बता देते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ट्विटर खोलना है। ट्विटर के अंदर सबसे पहले ये लाइन लिखनी है, देश के हर बेरोजगार की सुननी पड़ेगी वरना आने वाले चुनाव में सरकार को भुगतनी पड़ेगी। ये आपकी तभी सुनेंगे क्योंकि चुनाव आ रहे हैं, राजस्थान में चुनाव आ रहे हैं और सरकार पर अच्छा दबाव रहेगी। और अगर सरकार ने रीट का रिजल्ट पहले निकाल दिया तो फिर ये क्या करेंगे, चुनाव के पास आपको एक मीठी गोली देंगे और पंद्रह हज़ार ये सीटें और पाँच हज़ार मुश्किल से और मिला दें तो बीस हज़ार पे एक और भर्ती करवा देंगे। तो ये नहीं पता कि ये बीस हज़ार पे नहीं, ये सिर्फ पाँच हज़ार की भर्ती होगी। फिर हमको ऐसे हमारा चूतिया काटेंगे। फिर आपको सिर्फ ऊपर तो ये लाइन लिखनी है जो मैं आपको कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से कॉपी कर लेना। और ये हैशटैग लगाना है कि रीट रिजल्ट से पहले फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड वालों की नियुक्ति दो। अब कुछ लोग कहेंगे भाई उपेंद्र यादव कर रहा है हमारे लिए, भाई अकेले बंदे से कुछ नहीं होगा, उसने अनशन करके देख लिया, अनशन भी तुड़वा दिया उसका, और आज या कल वो गहलोत सरकार मिलेगी उनसे। क्या फैसला आता क्या नहीं आता कुछ नहीं पता, वो तो बोल देंगे एजेंसी के पास काम बहुत है, ऐसे ऐसे। ये करके देखो आप ट्वीट, अगर ये लाइन है ना, ये जो लाइन ये डालेगी उसके असर सरकार को हिला देगी ये, क्योंकि पता है बेरोजगारी के नौ लाख लोगों ने नौ लाख लोगों ने reetexam दिए। नौ लाख वोट देखो एक बात सोच के कितने होते हैं, सरकार को हिला देगी ये। तो इसके अंदर कुछ लोग अब कमेंट करेंगे, ये तो आपको पता चल गया पाँच से सात नंबर कैसे आएंगे। आप खुद देख लेना, किसी से पूछ के देख लेना कि अगर जिसने आपके आस पड़ोस में कोई भी है ना जिसने रीट फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रखी है और जिसने रीट की एग्ज़ाम दी हो, तो उसके नंबर और आप अपने नंबर कंपेयर करके देखना, आप कहाँ पर हो और वो कहाँ पर है। और अगर ये है कि नियुक्ति नहीं दी तो क्या होगा, तो फिर भाई कुछ नहीं, साढ़े पंद्रह हज़ार सीटें ऐसे मान के चलो गई आपकी, अड़तालीस हज़ार से साढ़े पंद्रह कम कर देना ये, बाकी पे नियुक्ति मिलेगी। कुछ कहेंगे नहीं भाई, कुछ लोग अभी कमेंट करेंगे कि लिस्ट आ जाएगी, कि वेटिंग लिस्ट आ जाएगी, उसमें हो जाएगा। भाई एक कंप्यूटर अनुदेशक का रिजल्ट देख लिया, उसमें आई वेटिंग लिस्ट, बहुत सारे और रिजल्ट देख लेना, कोई वेटिंग लिस्ट कुछ नहीं आएगी, नई भर्ती आएगी डायरेक्ट। और वो कब होगी, क्योंकि चुनाव हो जाएंगे तो फिर पता नहीं कब होगी कब नहीं होगी, वो तो आपको बजट में भी पता चल गया कब क्या होगी। और इसमें सेकंड ग्रेड फर्स्ट वालों का क्या फ़ायदा, कुछ लोग सोचेंगे कि हमें तो मिल रही है कि फर्स्ट ग्रेड नहीं सेकंड ग्रेड नहीं रीट कुछ तो मिलेगी। भाई मिलेगी, एक बात सोचो, अगर आपका रीट में हो गया, फिर अगर सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड का रिजल्ट आया तो आपका उसमें हो गया, तो आपने तो रीट छोड़ दी, आप रीट में क्यों जाओगे, आप फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड में जाओगे, तो आपकी वो सीट जो किसी भाई या किसी बहन को मिलेगी वो भी ख़राब हो गई, वो भी नहीं मिलेगी, आपने वैसे भी नहीं ली, आपको तो जाना तो इसी इन्हीं दोनों में से एक में है।
तो आप भी ये ट्वीट करना, ये ट्वीट सबको करना है कि कौन कौन ट्वीट, चाहे आपने रीट दी है नहीं दी है, कोई भी एग्ज़ाम दी है नहीं दी है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लगेंगे, पाँच नहीं एक मिनट लगेगा वो लाइन लिखने में, जो मैं आपको दे दूंगा, कॉपी पेस्ट करके डायरेक्ट लिख देना, कुछ नहीं जाएगा। और इस लाइन के अंदर ये भी टैग कर देना at the rate Raj C M O, ये डायरेक्ट राजस्थान सरकार का। अगर ये हैश टैग नंबर वन पे ट्रेंड कर गया तो फिर ज़रूर उनकी बात सुनेंगे उपेंद्र यादव की भी, वरना कोई नहीं सुनेगा। वो अकेला बंदा कुछ नहीं करेगा, वो हॉस्पिटल में देख लिया, अनशन भी तुड़वा दिया और कुछ नहीं, फिर हम सिर्फ रोते रह जाएंगे। घर वालों एक बार माँ बाप की सोच के देखो कि उनको अगर इससे पता चले कि मेरा बेटा लगा, साढ़े पंद्रह हज़ार लोगों के परिवारों को कितनी सहायता मिलेगी, कितना खुश होंगे, एक बार सोच के देखो आप। सिर्फ आपको क्या करना है, सिर्फ पाँच मिनट का टाइम लगेगा आपको, और हो सके तो डेली करना, ऐसे नहीं कि एक दिन करके छोड़ दिया, एक दिन ट्रेंड आएगा अच्छी बात है, अगर डेली किया तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। साढ़े पंद्रह हज़ार परिवारों के कितने खुश होंगे। आप अपने परिवार पे लेके देखना एक बार ये बात कि आप अपने माँ बाप को बोलो कि मेरा सिलेक्शन हो गया तो वो कितने खुश होंगे। तो और ये वीडियो, हाँ एक बात और थोड़ी सी सुन लेना, वीडियो लंबा हो गया होगा, कि ये वीडियो आपके जो भी चहेते टीचर है उनको भी बोलो कि ये हैशटैग ट्रेंड करवाए, क्योंकि हमारे एक इतने से छोटे से चैनल से इतना ज़्यादा प्रभाव पड़े या ना पड़े पता नहीं, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना शेयर करते हो। उनको भी बोलो कि ये हैशटैग ट्रेंड करवाए, अपना एक वीडियो बनवाए, सारे सेम टू सेम हैशटैग लिखना, तभी ट्रेंड करेगा, तभी कुछ होगा, वरना साढ़े पंद्रह हज़ार की सोच लो कि कम हो जाएंगी भर्ती। अगर अच्छा लगा हो तो शेयर करना, नहीं लगा हो तो भी शेयर करना, क्योंकि अगर आपने शेयर किया जितना ये हैशटैग जाएगा उतना ही आपको फ़ायदा होगा, वरना आप सोच लो। ऊपर ये लाइन भी ज़रूर लिखना, जैसे देखो ये लिखी हुई है, ये ट्विटर से लिया हुआ है, ट्रेंड किया हुआ है। अगर आप इतना लिखोगे तो शायद ये आ जाएगा, नहीं आए तो पूरा लिख देना, कॉपी पेस्ट करना है आपको और कुछ नहीं करना, बस इनको एट द रेट लगाने ये और कर देना। ये ट्विटर से लिया हुआ है, ऊपर ये दो लाइनें लिखी हुई है और नीचे ये। तो सभी के साथ शेयर करना, अपने जो भी चाहिए टीचर है बड़े बड़े कोचिंग वाले, उनको भी बोलना कि हमारी सहायता करें, हमारे हक के लिए बोले। Thank you video देखने के लिए।